नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। हैदराबाद टेस्ट में हार के बाद टीम इंडिया मुश्किल में फंसती हुई नजर आ रही है। पांच मैचों की सीरीज का पहला मैच गंवाने के बाद अब टीम इंडिया इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट के लिए विशाखापट्टनम में 2 फरवरी से मैदान में उतरने वाली है। लेकिन इस मैच से पहले टीम इंडिया की टेंशन बढ़ गई। टीम इंडिया के दो स्टार प्लेयर चोट की वजह से बाहर हो गए हैं। ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा पहले टेस्ट में रन लेते समय चोटिल हो गए थे। वहीं विकेटकीपर बल्लेबाज केएल राहुल दाईं जांघ में दर्द की शिकायत से जूझ रहे हैं, जिस वजह से वो भी दूसरे टेस्ट से बाहर हो गए हैं। इन दो चोटिल खिलाड़ियों की जगह टीम ने सरफराज खान, वॉशिंगटन सुंदर और saurabh kumar को टीम में शामिल किया है। सरफराज खान और वॉशिंगटन सुंदर के बारे में तो आपने पहले ही सुना होगा, लेकिन saurabh kumar का नाम शायद आप पहली बार सुन रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि saurabh kumar कौन है और कैसे उन्होंने सरकारी नौकरी छोड़कर क्रिकेट खेलने का फैसला लिया। दरअसल saurabh kumar ने अब तक आईपीएल का एक भी मैच नहीं खेला है। ये बात आज के दौर में हैरान करने वाली है कि कोई खिलाड़ी बिना आईपीएल का मैच खेले टीम इंडिया में एंट्री पाले। हालांकि वो तीन साल से पंजाब किंग्स टीम का हिस्सा है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में उन्हें कभी भी मौका नहीं मिला है। लेकिन सौरभ को घरेलू क्रिकेट का अच्छा खासा अनुभव है। बाएं हाथ के spinner saurabh kumar domestic cricket में यूपी की तरफ से खेलते हुए नजर आते हैं। उन्होंने अड़सठ फर्स्ट क्लास मैच में 27 की औसत से दो हज़ार इकसठ रन बनाए हैं। साथ ही बतौर गेंदबाज विपक्षी टीम के 290 बल्लेबाजों को अपना शिकार भी बनाया है। saurabh kumar ने क्रिकेट खेलने के लिए एयरफोर्स की नौकरी छोड़ दी थी। उनका डेब्यू एयरफोर्स में सिलेक्शन खेल कोटे से हुआ था, लेकिन वो यूपी की टीम से खेलना चाहते थे, जिस वजह से उन्होंने सरकारी नौकरी छोड़ने का फैसला किया। रविंद्र जडेजा की गैर मौजूदगी में सौरभ को प्लेइंग इलेवन में भी शामिल किया जा सकता है। आपको बता दें कि पांच मैचों की सीरीज का पहला मैच हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया था, जहां इंग्लैंड ने भारत को 28 रनों से करारी शिकस्त दे दी और सीरीज में एक शून्य से पीछे चल रही इंडिया दूसरे टेस्ट मैच में वापसी करने की पूरी कोशिश करेगी। इसके अलावा दूसरे टेस्ट मैच में विराट कोहली का ना होना भी टीम इंडिया के लिए एक बड़ा झटका साबित हो सकता है। आपको बता दें कि पहले दोनों टेस्ट मैचेस से विराट कोहली ने पर्सनल रीजंस की वजह से अपना नाम वापस ले लिया था और वो तीसरे टेस्ट मैच से वापसी कर सकते हैं। फिलहाल सरफराज खान, वॉशिंगटन सुंदर और saurabh kumar को टीम में शामिल किया गया है। आपके हिसाब से क्या saurabh kumar को खेलने का मौका मिलेगा, और अगर हाँ तो आपको क्या लगता है वो कैसा प्रदर्शन कर पाएंगे? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक न्यूज नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए न्यूज नेशन।